CUET यूजी 2024 के थ्रू allahabad university में एडमिशन के लिए यूनिवर्सिटी ने notification जारी कर दिया है। कैसे एडमिशन होगा, क्या प्रक्रिया है, कब से एडमिशन चालू होगा, कैसे काउंसलिंग का फॉर्म भरा जाएगा, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है आशुतोष राय और आप सभी का स्वागत है BASIC SIKSHA के इस प्लेटफॉर्म पे। देखो, रिजल्ट का तो कोई सुगबुगाहट तक नहीं कि कब आएगा या क-, आ, कब तक आंसर की आएगा या क्या पता चलेगा। डेली कुछ ना कुछ एक न्यूज चैनल्स के माध्यम से अपडेट आता है और अगले दिन वो खारिज हो जाता है। बट इसी बीच बहुत सारी यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपना एक रजिस्ट्रेशन कराया रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे, वैसे ही allahabad university ने भी अपने यहाँ एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। तो देखो, CUET के थ्री थ्रू किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहला प्रोसीजर है कि आप CUET में एग्जाम्स देंगे और यूनिवर्सिटी जो जो सब्जेक्ट्स मांग रही है, अगर आप वो सब्जेक्ट्स में एग्जाम दिए रहते हैं तो फिर रिजल्ट आने के बाद या एग्जाम होने के बाद आपको हर यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे जाके वहां उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है। जैसे इलाहाबाद में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो allahabad university के वेबसाइट पे जाना होगा और वहां आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको बता देता हूं। देखिए, आप जाओगे तो A, A double L D U N I V dot A C dot in, इसी वेबसाइट पे आपको पता चलेगा, ठीक है ना। इसमें जो notification आया देखिए, इसमें साफ साफ दिया कि 6 जुलाई से लेके 20 जुलाई तक आपका रजिस्ट्रेशन चलेगा। तीन फेजेस में पूरी प्रक्रिया होने वाली है, अभी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। पहला तो है रजिस्ट्रेशन, दूसरा जब स्कोर कार्ड आएगा, जब आपका CUET रिजल्ट आएगा तो आपको रिजल्ट अपलोड करना होगा और इस तरीके से पूरी प्रक्रिया आपकी होने वाली है, ठीक है ना। आगे देखिए, इसमें दिया हुआ क्या क्या कि आपको क्या क्या चाहिए। CUET का एडमिट कार्ड होना चाहिए आपके पास, जबकि फॉर्म में कहीं अपलोड करते वक्त लग नहीं रहा है, बस एप्लीकेशन नंबर याद होगा तो भी चल जाएगा, ठीक है। टेन प्लस ट्वेल्व की मार्कशीट होनी चाहिए, फोटो और सिग्नेचर होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में, और आपका रिसेंट कास्ट सर्टिफिकेट। देखो, कास्ट सर्टिफिकेट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको बता रहा हूं, 1 अप्रैल के बाद का बना होना चाहिए। जब फॉर्म भर के मैंने देखा, अभी इसके बाद एक वीडियो हम बनाएंगे कि step by step form filling, तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज था कि 1 अप्रैल के बाद का बना हुआ होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए इनकम सर्टिफिकेट भी चाहिए, सर्टिफिकेट नहीं तो फिर भी आपका एनुअल इनकम कितना है ये पूछ रहा था फॉर्म में, ठीक है ना। आगे देखिए, उसके बाद क्या दिया है कि सबसे पहला फेज है रजिस्ट्रेशन का, ठीक है ना, जो कि आज से चालू हो रहा है, मतलब 6 तारीख रात में ही चालू हुआ था, लेकिन अगर देखा जाए तो आज से ही चालू हो रहा है और आपका 20 जुलाई तक चलने वाला है। तो आप सभी जो भी इलाहाबाद में यूनिवर्सिटी में BA, BSc, BALLB या BCOM में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप जरूर इसमें एनरोल कर लीजिए। और उसके बाद देखिए, दूसरा प्रोसेस है कि प्रोग्राम सिलेक्शन का और पेमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन फीस, ठीक है ना।
पहला फ़ेज़ होगा रजिस्ट्रेशन का, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। कहां डालेंगे देखिए, यहाँ पे जाएंगे ना, देखिए यहीं पे, तो देखिए सबसे पहले एक ये वेबसाइट बनी है जिससे सारा allahabad university का एडमिशन प्रोसेस होगा। हर यूनिवर्सिटी की एक समर्थ पोर्टल बनी हुई है जहां से सारा एडमिशन प्रोसेस होना है। तो इसके समर्थ प्रोसेस का नाम है A double L D U U N I V C U E T dot Samarth dot edu dot in. इसमें जब जाएंगे आप तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा और जैसे ही करेंगे अपना application number, date of birth डाल के फिर आपके मेल पे ओटीपी जाएगी और वहां से आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, ठीक है ना। रजिस्ट्रेशन में बेसिक डिटेल्स मांगी जा रही है, अभी हम स्टेप बाय स्टेप पूरा भर के आपको अगली वीडियो में बताएंगे, ठीक है ना। रजिस्ट्रेशन में एक इंपॉर्टेंट चीज है क्या कि जब आप रजिस्टर करने जाएंगे, ठीक है ना, तो यहां पे देखिए यहां आपकी जो फीस लग रही है वो लिखी हुई है, ठीक है ना। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तीन सौ रुपया रजिस्ट्रेशन फीस है जो कि नॉन रिफंडेबल है, आपको एडमिशन मिले या ना मिले ये पैसा वापस नहीं होता है। और एस सी एस टी के लिए डेढ़ सौ रुपया है, ठीक है। ऐसे ही हर यूनिवर्सिटी के लिए आपको उसके वेबसाइट पे अप्लाई करना होगा, धीरे धीरे आएगा। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी का आ चुका है, इलाहाबाद का चल रहा है, अभी आ गया है, BHU का अभी आया नहीं है, कुछ दिनों में आ जाएगा। तो चैनल पे आप सब्सक्राइब करके बने रहिए, हम लोग आपको काउंसलिंग की सारी अपडेट्स यहाँ पे देने वाले हैं, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट चीज इसमें है क्या कि जब आप अप्लाई करेंगे, देखिए ये तो मेन वेबसाइट है इलाहाबाद की, ठीक है ना। आप जब अप्लाई करेंगे तो एक बार बुलेटिन इसमें दिया हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। इसमें कि कितने सब्जेक्ट्स इनके यहाँ चलते हैं, क्या है, वो सारी चीजें हैं, ठीक है। हालांकि उसका भी न्यू, उसका कोई आपको अपडेट मतलब जरूरत नहीं है, बस आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है ना, अपना फीस पेमेंट करना और कुछ नहीं करना है, ठीक है। और सारा स्टेप्स अभी हम अगले वीडियो में बताएंगे। तो अभी के लिए अपडेट है कि allahabad university की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस काउंसलिंग के लिए चालू हो चुका है। अगर आप allahabad university फॉर्म में भरे थे या आपने वो सब्जेक्ट्स भरा था जो allahabad university मांग रहा है, तो जाके काउंसलिंग प्रक्रिया में जरूर भाग लीजिए। आपको एडमिशन लेना ना लेना हो वो अलग बात है, आप काउंसलिंग प्रक्रिया में जरूर से भाग लीजिए, ठीक है। तो ये रही अपडेट। बाकी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइएगा। All the best.